विधानसभा राज्यवर्धन सिंह राठौड़ क्या कह रहे हैं, आपको सुनवाते हैं।
कंपनी नियम 2013 की धारा 395 के अंतर्गत सांभर सॉल्ट्स लिमिटेड का 58वां वर्ष वार्षिक प्रतिवेदन वर्ष 2022-23।
श्री मदन दिलावर।
माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपकी अनुमति से राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के नियम 46 के अंतर्गत राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल जयपुर की वार्षिक ऑडिट रिपोर्ट वर्ष 2022-2023 सदन की मेज पर रखता हूं।
श्री जाबर सिंह खर्रा।
माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपकी अनुमति से कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 395 के अंतर्गत Jaipur city transport services limited का वार्षिक प्रतिवेदन वर्ष 2022-2023 सदन की मेज पर रखता हूँ। धन्यवाद।
कार्य सलाहकार समिति का प्रतिवेदन। श्री जोगेश्वर गर्ग।
अध्यक्ष महोदय, मैं आपकी अनुमति से कार्य सलाहकार समिति के चतुर्थ प्रतिवेदन का उपस्थापन करता हूं। अध्यक्ष महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि यह सदन कार्य सलाहकार समिति के चतुर्थ प्रतिवेदन पर अपनी सहमति प्रकट करता है। कार्य सलाहकार समिति की बैठक दिनांक 10 जुलाई 2024 को मध्याह्न पश्चात 3 बजे माननीय अध्यक्ष महोदय के वैष्णव में हुई। समिति में निर्णय लिया कि गुरुवार दिनांक 11 जुलाई से मंगलवार दिनांक 23 जुलाई तक सदन में लिए जाने वाले कार्य का नियतन निम्न प्रकार किया जाए। गुरुवार दिनांक 11 जुलाई, शुक्रवार दिनांक 12 जुलाई परिवर्तित आय व्यय अनुमान वर्ष 2024-25 पर सामान्य वाद विवाद। शनिवार दिनांक 13 जुलाई, रविवार दिनांक 14 जुलाई बैठक नहीं होगी। सोमवार दिनांक 15 जुलाई परिवर्तित आय व्यय अनुमान वर्ष 2024-25 पर अग्रेतर सामान्य वाद विवाद। मंगलवार दिनांक 16 जुलाई परिवर्तित आय व्यय अनुमान वर्ष 2024-25 पर अग्रेतर सामान्य वाद विवाद एवं राज्य सरकार की ओर से उत्तर। बुधवार दिनांक 17 जुलाई बैठक नहीं होगी। गुरुवार दिनांक 18 जुलाई, शुक्रवार दिनांक 19 जुलाई, शनिवार दिनांक 20 जुलाई प्रतिवर्तित आय व्यय अनुमान वर्ष 2024-25 से संबंधित अनुदान की मांगों पर विचार एवं मतदान। रविवार दिनांक 21 जुलाई बैठक नहीं होगी। सोमवार दिनांक 22 जुलाई, मंगलवार दिनांक 23 जुलाई परिवर्तित आय व्यय अनुमान एवं वर्ष 2024-25 से संबंधित अनुदान की मांगों पर विचार एवं मतदान।
प्रस्ताव करिए।
हाँ, यस। प्रश्न ये है कि सदन कार्य सलाहकार समिति की चतुर्थ प्रतिवेदन पर सहमति प्रकट करता है। जो पक्ष में हो हाँ कहें, जो विपक्ष में हो ना कहें। हाँ पक्ष जीता, हाँ पक्ष जीता। सदन द्वारा प्रतिवेदन पर सहमति प्रदान की गई। परिवर्तित आय व्यय अनुमान वर्ष 2024-25 पर सामान्य वाद विवाद हेतु समय का आवंटन। मुझे सदन को सूचित करना है कि परिवर्तित आय व्यय अनुमान वर्ष 2024-25 पर सामान्य वाद विवाद के लिए लगभग 16 घंटे उपलब्ध हैं। उपलब्ध समय में सरकार द्वारा उत्तर दिए जाने का समय भी सम्मिलित है। मैं विभिन्न पार्टियों के लिए समय का बंटवारा निम्न प्रकार करता हूं। भारतीय जनता पार्टी 9 घंटे 26 मिनट, इंडियन नेशनल कांग्रेस 5 घंटे 25 मिनट, भारत आदिवासी पार्टी 15 मिनट, बहुजन समाजवादी पार्टी 10 मिनट, राष्ट्रीय लोकदल पार्टी 5 मिनट, निर्दलीय 39 मिनट, 16 घंटे टोटल आवंटित समय 16 घंटे। सामान्य वाद में राज्य की परिवर्तित आय व्यय अनुमान वर्ष 2024-25 पर सामान्य विवाद प्रारंभ करने सूची में जो नाम आए हैं, सबसे पहले दीप्ति किरण महेश्वरी शुरू करें।
माननीय अध्यक्ष महोदय, आपने मुझे परिवर्तित बजट 2024-25 पर बोलने का अवसर प्रदान किया, उसके लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करती हूँ। कल हम सभी ने देखा सबका साथ सबका विकास वाला बजट, हमारे राजस्थान के एक बेहतरीन भविष्य के एहसास वाला बजट, एक ऐसा बजट जो उन्नति के तमाम आधार लिखेगा, एक बजट जिसमें हर क्षेत्र के लिए कुछ न कुछ दिखेगा, एक बजट जिसमें बांध, नहर और नल तक के वादे हैं, एक बजट जिसमें जन समस्याओं के समाधान के इरादे हैं, एक बजट जिसमें बिजली, सोलर और जीएसएस के निर्माण समाये हैं, जिसमें सड़क, पुल और एक्सप्रेस हाईवे के नए मार्ग बताए हैं। सिर्फ सड़कें ही नहीं, पूरे यातायात पर हमारा ध्यान है। मेट्रो और इतनी बसों की घोषणा उसी का परिणाम है। ये बजट बेहतर बनाएगा प्रदेश के हर एक बच्चे की शिक्षा। ये बजट बेहतर बनाएगा प्रदेश के हर एक बच्चे की शिक्षा। ये बजट बेहतर बनाएगा हर एक क्षेत्र की चिकित्सा। ये सरकार सुनिश्चित करेगी सारे बेहतरीन उपाय, देखना अब निखरेंगे ग्रामीण और शहरी निकाय। उद्योगों ने भी सुनी होगी कल कुछ बेहतर की आहट, जब टेक्सटाइल से मार्बल तक पहुंच रही थी राहत।
बजट में वोकल फॉर लोकल को निखारने की बात थी। बजट में धरोहरों और संस्कृतियों को संवारने की बात थी। बजट में किसान एवं कृषि के उत्थान की बात थी। बजट में पर्यावरण के एक महाअभियान की बात थी।
तो देखिए, विधानसभा की कार्यवाही की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं।
गुरु की पदवी में गुरु और शिष्य की बात थी।
23 जुलाई तक सदन ये चलेगा, ये आपको जानकारी दे दें।
बजट में खेलों में एक उज्जवल भविष्य की बात थी।
और साथ ही साथ आपको बताएं कि प्रश्नकाल समाप्त हो चुका है और अब शून्यकाल चल रहा है।
सिर्फ एक बजट नहीं पेश कर रही थी हमारी सरकार, सिर्फ एक बजट नहीं पेश कर रही थी हमारी सरकार, कल हम तो बना रहे थे एक स्वर्णिम प्रदेश का आधार।
BAC का प्रतिवेदन सदन के पटल पर रख दिया गया है। मुख्य सचेतक की तरफ से मुख्य सचेतक जोगेश्वर गर्ग ने सदन के पटल पर रखा है।
तो यकीन मानिए, जल्दी ही बेहतरीन परिणाम देखेंगे।
16 जुलाई को बजट पर रिप्लाई आएगा।
अगले 5 साल में हम सभी एक श्रेष्ठतम राजस्थान देखेंगे।
23 जुलाई तक सदन चलेगा और 16 जुलाई को बजट पर रिप्लाई आएगा। पॉलिटिकल एडिटर हमारे योगेश शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं फोन लाइन पर।
जी हाँ।
योगेश जी, तो कुल मिलाकर बजट पर चर्चा तो चल रही है, लेकिन रिप्लाई आएगा बजट पर 16 जुलाई को।
ये बात सही है कि बजट पर BAC की जो बैठक थी उसका प्रतिवेदन अभी रखा गया सदन के पटल पर और 23 जुलाई तक अभी सदन का कार्यसूची का निर्धारण हो चुका है।
जी
16 तारीख को बजट पर जो चर्चा चल रही है सदन में, राज्य सरकार की ओर से जवाब पेश होगा उसका और अनुदान मांगों पर चर्चा का दौर शुरू हो जाएगा और बीच में कुछ अवकाश के दिन होंगे और 23 को अब तक का कार्य दिवस है, 23 से आगे बढ़ाई को लेकर अभी संभवतः अगली BAC में कोई चर्चा सामने आई, लेकिन फिलहाल पूरी जो आज सदन में BAC की बैठक को लेकर जो सामने आई है पूरा एजेंडा, उसको आज मंत्री मुख्य सचेतक जोगेश्वर गर्ग ने सदन के पटल पर रख दिया है।
जी हम्म हम्म
16 तारीख को बजट पर जो रिप्लाई होगा राज्य सरकार की ओर से, उस रिप्लाई में और भी कई घोषणाएं हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि कटमोशन जो होते हैं बजट पर रिप्लाई के दौरान आज से शुरू हो गई, चर्चा का दौर आज से शुरू हो चुका है।
हम्म जी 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 जी
दीप्ति माहेश्वरी जो बीजेपी की विधायक है, दूसरी बार वो चुनाव जीत के आई है राजसमंद से, और कद्दावर नेता किरण माहेश्वरी की बेटी वो है और दीप्ति माहेश्वरी से शुरुआत की यहाँ पर आज, और दीप्ति माहेश्वरी ने आज ओपनिंग की है बजट पर चर्चा की, और पक्ष और विपक्ष के सदस्य बजट पर चर्चा को लेकर बोलेंगे और उसके बाद ये कहा जा सकता है चर्चा का दौर चलेगा।
जी जी हम्म जी
कल भी चर्चा का दौर चलेगा और उसके बाद 16 तारीख को पूरे इस बजट पर चर्चा के बाद जो विधानसभा के विधायकों के चर्चा में भाग लेने के दौरान जो सुझाव आए हैं उनको भी रिप्लाई में शामिल किया जा सकता है।
हम्म हम्म
कुछ ऐसे तथ्य होते हैं जिन पर घोषणाएं हो सकती है, बड़े ऐलान हो सकते हैं, तो वो भी हमें रिप्लाई के दौरान देखने को मिलेगा। जी।
चलिए ठीक है योगेश जी, बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।